पुराणों में गंगासागर की उत्पत्ति के पीछे एक कथा के बारे में बताया गया है। दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय गंगा मां अवश्य लिखें। इसके अनुसार कपिल मुनि के श्राप के कारण ही राजा सगर के साठ हजार पुत्रों की इसी स्थान पर तत्काल मृत्यु हो गई थी। उनके मोक्ष के लिए राजा सगर के वंश के राजा भगीरथ गंगा को पृथ्वी पर लाए और गंगा यहीं सागर से मिली थीं। मान्यता है कि गंगासागर की पवित्र तीर्थयात्रा सैकड़ों तीर्थ यात्राओं के समान है। शायद इसलिए ही कहा जाता है कि सारे तीर्थ बार बार, गंगासागर एक बार। यहाँ मकर संक्रांति के अवसर पर स्नान करने देश ही नहीं विदेश से भी लोग आते हैं। मान्यता है कि एक बार गंगासागर में डुबकी लगाने पर दस अश्वमेध यज्ञ और एक हजार गाय दान करने के समान फल मिलता है। स्नान के बाद श्रद्धालु यहाँ स्थित भगवान विष्णु के अवतार माने जाने वाले कपिल मुनि के मंदिर में दर्शन करते हैं। गंगासागर का मेला महाकुंभ के बाद दूसरा सबसे बड़ा मेला माना जाता है। ये मेला वर्ष में एक बार लगता है। ये मेला पांच दिन चलता है। इसमें स्नान मुहूर्त तीन ही दिनों का होता है। यहाँ गंगा जी का कोई मंदिर नहीं है, बस एक मील का स्थान निश्चित है जिसे मेले की तिथि से कुछ दिन पूर्व ही संवारा जाता है। यहाँ कपिल मुनि का मंदिर है जिसकी मूर्ति बताते हैं कोलकाता में रहती है और मेले से कुछ सप्ताह पहले पुरोहितों को पूजा करने के लिए मिलती है। यहाँ मेले में आए श्रद्धालु संगम पर समुद्र देवता को नारियल अर्पित करते हैं और साथ ही गौदान भी करते हैं। कहते हैं मृत्यु के बाद भवसागर को पार करने के लिए आत्मा को गौ की पूंछ का ही सहारा लेना पड़ता है, तभी मोक्ष मिलता है। इसी वजह से यहाँ पंडे मेले के वक्त भाड़े पर गाय लेकर उसे श्रद्धालुओं को बेचते हैं और फिर उसी गाय को वापस दान में ले लेते हैं। गंगासागर की कथा का महत्व। भगवान राम के पूर्वज और इक्ष्वाकु वंश के शासक राजा सगर ने ऋषि और्व के निर्देशानुसार अश्वमेध यज्ञ करने का निर्णय लिया। ऐसा माना जाता था कि सौ अश्वमेध यज्ञ करने से व्यक्ति को पूरी पृथ्वी पर प्रभुत्व प्राप्त करने में मदद मिलेगी। भगवान इंद्र सौ अश्वमेध यज्ञ को पूरा करने वाले एकमात्र व्यक्ति थे। उन्हें डर था कि वह एक नश्वर व्यक्ति के कारण अपना प्रभुत्व खो देंगे और उन्होंने बलि के घोड़े को कपिल मुनि के आश्रम के पास छिपा दिया। क्रोध से क्रोधित होकर सगर राजा ने अपने साठ हजार पुत्रों को लापता घोड़े का पता लगाने के लिए भेजा। सागर पुत्रों ने अपने रास्ते में सब कुछ नष्ट कर दिया और ऋषि के आश्रम तक पहुंच गए। घोड़े का पता चलने पर सागर पुत्रों ने ऋषि को चोर समझ लिया और ध्यान कर रहे ऋषि को गालियां देना शुरू कर दिया। इससे उत्पन्न हंगामे से ऋषि की तपस्या में बाधा उत्पन्न हुई। क्रोधित होकर कपिल मुनि ने अपनी आंखें खोलीं और साठ हजार सागर पुत्रों को जलाकर राख कर दिया और उनकी आत्माओं को नरक में भेज दिया। वर्षों बाद सागर राजा के वंशज अंगशुमन ने पाया कि घोड़ा अभी भी कपिल मुनि के आश्रम में खड़ा है। उसने ऋषि को प्रसन्न करने के लिए कठोर तपस्या की।
अंशुमन के प्रयास से संतुष्ट होकर ऋषि ने घोड़े को वापस लाने की अनुमति दे दी और सीखा कि उनके पूर्वजों की आत्माएं केवल गंगा के पवित्र जल से श्राद्ध करने के बाद ही मुक्त हो सकती हैं। हालांकि राजा अंशुमन और उनके पुत्र दिलीप श्राद्ध पूरा करने में असमर्थ थे, क्योंकि भीषण सूखे के कारण अगस्त्य मुनि ने समुद्र का सारा पानी पी लिया था। एक पीढ़ी बाद राजा भगीरथ ने निंदा की गई आत्माओं को मुक्त करने का कार्य किया और अपने पूर्वजों की आत्माओं को मुक्त करने के लिए सृष्टि निर्माता भगवान ब्रह्मा से प्रार्थना की। उन्होंने उनसे पवित्र गंगा को पृथ्वी पर अवतरित करने के लिए भगवान विष्णु से प्रार्थना करने को कहा। सहमत होने पर उन्होंने चेतावनी दी कि अगर गंगा अनियंत्रित हुई तो उसकी तीव्र शक्ति पूरी सृष्टि को नष्ट कर देगी और उन्होंने उन्हें भगवान शिव से प्रार्थना करने के लिए कहा। शिव गंगा की संपूर्ण शक्ति को अपनी जटाओं पर सहन करने के लिए सहमत हो गए। शिव की जटाओं की घुमावदार भूल भुलैया में गंगा ने अपनी क्रूर शक्ति खो दी और सभी अस्तित्व को धीरे धीरे सहलाते हुए पृथ्वी पर उतर आई। भागीरथ अंत में अपने पूर्वजों का अंतिम संस्कार करने में सक्षम हुए और आत्माओं को पाताल लोक की आग से मुक्त कराया। गुजरते वर्षों के साथ मिथक किंवदंतियां कहानियों में और कहानियां विश्वासों में बदल गईं। राजा भगीरथ के नाम पर गंगा को भागीरथी नाम भी दिया गया और सागर राजा के नाम पर ही समुद्र का नाम सागर पड़ा। इस पौराणिक कथा में विश्वास रखते हुए दुनिया भर से लाखों तीर्थयात्री मोक्ष की तलाश में मकर संक्रांति के दिन ठंड के मौसम के दौरान गंगा सागर मेले में आते हैं। ऐसा माना जाता है कि पवित्र जल में डुबकी लगाने से सभी दुख और पाप धुल जाते हैं। इसी विश्वास के साथ लाखों लोग कपिल मुनि के आश्रम में सब तीर्थ बार बार गंगासागर एक बार का जाप करते हुए आते हैं।